इसका कहना है कि राज के लगभग स्पीन से चार बज़े के पीज ये एक्सिडेंट हुआ था ओवर स्पीज की वज़े से गारी आउट ओफ कंट्रोल हो गई होगी और सडक से खाडी में गिर गई होगी एक्सिडेंट में बंसी नाम के आदमी की मौत हो गई है तुमने बहुत तगड़ी प्लानिंग किये जैए पैसो के लिए तुमने एश्वरिया से प्यार का नाटक किया उसके कंपनी से करोडो पैसे लूटे तुम जैग और फिनांस के किसी स्कैन में शामूच किया हुआ मुझे भी मारना चाहते हो तुमने जो स्क्याम किया है अभी तक एश्वरिया को पता नहीं है मेरे पास तारे डॉक्यूमेंट्स है मेरी फ्रेंड नित्या के पास भी है तुम अब बुरी तरह भस चुके हो डेविड और बंसी को तुमने क्यू मारा ये बात में बताना मैं जानना चाहते हूँ कि गौतम को तुमने ही मारा है या नहीं हाँ मारा क्यू मारा? मुझे उसे मारना पड़ा उससे तुम्हारा क्या भी गाड़ा था? अगर गौतम नहीं मरता तो जै का पूरा परिबार बुरी तरहें से बरबाद हो जाता एसी कौन सी बात थी जो तुम्हारा परिबार बरबाद हो जाता मेरा परिबाद महीं जै का परिबार जोट मत बोलो जै का परिबाद हो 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 जै झाल झाल मेरे साथ जब हुआ वो किसी को नहीं पता और कोई विश्वास भी नहीं करेगा तुमारे लंडन जाने के दस दिन बाद मैंने अपने अडवेंचर कैम के स्पांसर्शिप के लिए जैगोरी कंपनी के वेब साइट खोली थी उस वेब साइट में जैगोरी चैमन का फूटो देखकर मैं हैरान रहे गया उसका नाम जैग था और वो बिलकुल मेरे जैसा था मेरी छोटी छोटी दाड़ी होती तो मैं बिलकुल वैसा ही दिखता मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ तो भी मेरे दिमाग में एक बात सूजी देखना चाहता था कि अपना लुग बदल कर मैं जैग जैसा देख सकता हूँ या नहीं मैंने जब आइने में देखा तो सच में जैग जैसा देख रहा था इस रिजल्ट से मैं खोश हो गया मुझे कोई भी जै समझेगा इस बात की एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा बढ़ने लगी मुझे पता चला कि जै की कंपणी के ट्रांजाक्शन्स देखने वाले उसके ताउजी मोहन उससे एक होटेल में मिला करते थे उस दिन मोहन जी अकेले ही आए मैं जै बनकर स्पॉंसर्शिप के लिए उनके कमरे में गया ऐसे ही उन्हें सुप्राइज करने के लिए मैंने वो जै गोरी वेबसाइट में मैंने जै गोरी पाइनेंस के पब्लिक इंटरेस्ट के पाथ सो करोर रुपे निकाल कर जुआ खेलने और गेर कानूनी कामों में इस्तिमाल कर लिया बेटा और वो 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 सारा का सारा पैसा डूप गया मैंने बंसी के कहने पर ऐसा किया और अब कमपनी के अकाउंट में एक फूटी कौडी नहीं बची है बेटा अब हम साड़क पर आ जाएंगे तेरी शादी रुख जाए मैंने राम प्रकाशी से रिक्वेस्ट की तो उन्होंने वादा किया कि वो जैग और ये अकाउंट में पाच्सो करो ट्रांसफर कर देंगे मैंने तुम्हारे पिताजी का बंग